मानसून का मोसम जहां गर्मी से राहत देता है तो वही रोज मर्रा की जिंदगी में कई चुनोतिया भी लाता है खास कर उन लोगों के लिए जो बाइक से ओफिस जाते है या पबलिक ट्रांसपोर्ट का उप्योग करते है उनके लिए बारिश में अपने डिजिटल डिवाइस जैसे मूबाइल, लेप्टॉप, स्मार्ट वॉच और ब्लुटूट डिवाइस को सुरक्षित रखना एक बड़ी चुनोती हो जाता है हर साल बारिश के कारण कई लोगों के ये डिवाइस खराब हो जाते हैं ऐसे में हम आपको कुछ महतपूर्ण टिप्स बता रहे हैं, जिनका पालन करके आप अपने डिवाइस को सुरक्षित रख सकते हैं सबसे पहले अपने स्मार्ट फोन का बेक अप जरूर ले लिजे ये बेक अप आप कलाउड या अपने PC में सुरक्षित रख सकते हैं इससे आपके मैथपून डेटा की सुरक्षा सुनिचित होगी अपने स्मार्टफोन के लिए waterproof cover और water replant screen guard का उप्योग करे आप सिलिकोन बेक cover का भी इस्तिमाल कर सकते हैं जोकि सिलिकोन में पानी को अवशोशित करने की शमता होती है आप अपने बेक में सिलिकोन packets रख सकते हैं ये packets आपके device में मौझूद नमी को अवशोशित कर लेंगे जिससे आपका device सुरक्षित रहेगा बारिश के दोरान किसी भी digital उपकरण का इस्तिमाल बिल्कुल ना करे ये सबसे सरल और परभावी तरीका है अपने device को सुरक्षित रखने का अगर आपके device में पानी चला जाये तो तुरंत उसे switch off कर दे device को on ना करे और ना ही उसे charging पर लगाए एक towel ले और towel से device को हलके से साफ करे लेकिन charger जेक में फूक ना मारे इससे पानी अंदर जा सकता है hair dryer की जगा vacuum cleaner का उपयोग करे vacuum cleaner से पानी को बाहर निकाला जा सकता है इसके बाद device के साथ silicone packets रख दे ये कुछी घंटों में device का सारा पानी अवशोशित कर लेंगे अगर इन सभी परियासों के बाद भी आपका device सही नहीं होता है तो उसे service center पर ले जाए वहाँ उनके पास कुछ ऐसे उपकरण होते है जो आपके device को पूरी तरह से सुका सकते है आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए उपयोगी साबित होगी और आपके device को बारिश के मोसम में सुरक्षित रखेगी मानसून का आनंद ले और अपने उपकरण का खयाल भी रखे सच बेधड़क के लिए जावेद खान की ये खास report